Hello everyone, good morning. मैं Pravesh Sharma, welcome back to my channel. आज का हमारा टॉपिक है विद्यालय अभिलेख अर्थात स्कूल रिकॉर्ड्स। सबसे पहले देखते हैं इंट्रोडक्शन यानी कि परिचय। विद्यालय कार्यालय वास्तव में वह इकाई है जहाँ से विद्यालय की समस्त गतिविधियों का संचालन होता है और यही या कहें यही वह संस्था है जो विद्यालय के अभिलेखों को सुरक्षित रखता है, अर्थात इसी के द्वारा विद्यालय के अतीत को सुरक्षित रखा जा सकता है। अभिलेख व्यवस्था सिर्फ विद्यालय के लिए सुरक्षित रखना ज़रूरी नहीं है, वरन सभी संस्थाओं के लिए आवश्यक है। समाज द्वारा स्कूल की स्थापना निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु की जाती है और इन उद्देश्यों की पूर्ति कहाँ तक हो पाई है इसका पता तभी चल सकता है जबकि विद्यालय के अभिलेखों को सुरक्षित रखा जाए। विद्यालय में असंख्य चीज़ें होती हैं, जैसे वहाँ कितने अध्यापक हैं, कितने छात्र हैं, फीस किस कक्षा में कितनी है, कितने कर्मचारी हैं, कब किस चीज़ की व्यवस्था की गई व उस पर कितना पैसा व्यय किया गया। अध्यापकों का वेतन, उनकी प्रोन्नति, उनकी अवकाश की आयु इत्यादि सभी बातों का लेखा जोखा विद्यालय अभिलेखों के माध्यम से सुरक्षित रखा जाता है। अतः विद्यालय अभिलेख या कहें विद्यालय जीवन में अभिलेखों की सुरक्षा रखना एक महत्वपूर्ण कार्य है जिसके बहुत से लाभ होते हैं, जैसे कि हमें किसी भी तथ्य को ढूंढना आसान हो जाता है। इस संबंध में जसवंत सिंह ने लिखा है, डॉक्टर जसवंत सिंह ने लिखा है, It is the ultimate responsibility of the school headmaster maintain and preserve the school records property and as such he should be well conversant with this aspect of school administration. The headmaster in no case can transfer to his clerk or assistants blame for faulty discharge of what are his own primary responsibilities. कहने का तात्पर्य ये है कि विद्यालय प्राचार्य का ये दायित्व है कि वह विद्यालय अभिलेखों को उचित ढंग से सुरक्षित रखें और इस संदर्भ में उसे विद्यालय प्रशासन में एक संरक्षक की भूमिका का निर्वाह करना होगा और प्रधानाचार्य इस दायित्व के लिए अपने सहायकों को दोषी नहीं ठहरा सकते हैं, यानी कि उनको दोषी नहीं मान सकते हैं, क्योंकि यह मुख्य रूप से उसी का दायित्व है।
इस संबंध में डॉक्टर एस एन मुखर्जी लिखते हैं कि कार्यालय वह विद्यालय का नाड़ी संस्थान है या कार्यालय विद्यालय का नाड़ी संस्थान है। Offices are the nerve centre of the school. और ये कार्यालय का दायित्व है कि विद्यालय के अभिलेखों को सुरक्षित रखे। इन परिभाषाओं के आधार पर हम इसके महत्व को इस प्रकार से स्पष्ट कर सकते हैं कि विद्यालय अभिलेख के द्वारा आय व्यय, उपस्थिति, वेतन, निरीक्षण, पुस्तिका, क्रय विक्रय, डाक इत्यादि को सुरक्षित रखा जा सकता है। इसमें विभिन्न प्रकार की नियमावलियों को सुरक्षित रखा जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप विद्यालय प्रशासन में मदद मिलती है। विभिन्न स्तरों पर विभिन्न विषयों पर किए गए व्यवहार, यानी कि जो पत्र व्यवहार होते हैं, इसी कार्यालय के माध्यम से किए जाते हैं और साथ ही सुरक्षित रखे जाते हैं। सरकारी आदेशों का प्रसारण व अनुपालन भी इसी के द्वारा होता है। यह अभिलेख विद्यालय की भावी योजनाओं को बनाने में आधार भूमिका निर्वाह करते हैं। विद्यालय की भौतिक स्थिति का ज्ञान भी इन्हीं के द्वारा होता है, अर्थात विद्यालय में कितने अध्यापक हैं व कितने छात्र हैं इत्यादि। इसके द्वारा विद्यालय में अध्ययनरत छात्रों के मानसिक स्तर का भी ज्ञान होता है। विद्यालय के नियमों व परंपराओं का ज्ञान भी अभिलेखों के माध्यम से होता है। प्रत्येक विद्यार्थी के संबंध में पूर्ण ज्ञान हो जाता है, जिसके आधार पर ये कहा जा सकता है कि विद्यालय में किस प्रकार के छात्र अध्ययनरत हैं। विद्यार्थियों के परिणाम पिछले वर्ष की तुलना में सुधरे हैं या बिगड़े हैं, इसका भी ज्ञान हो जाता है। विद्यालय को सरकार द्वारा जो अनुदान मिला था, इसका उपयोग कैसे किया गया है, इसका भी ज्ञान मिलता है। विद्यालय में अपव्यय व अवरोधन की क्या समस्या है, इसकी जानकारी भी मिल पाना संभव होता है। विभिन्न गतिविधियों के इंचार्ज कौन से अध्यापक रहे हैं व इनके प्रति मुख्य अध्यापक का क्या दृष्टिकोण रहा है, इसको भी इसी से जाना जा सकता है। अब हम देखेंगे मेंटेनेंस ऑफ स्कूल रिकॉर्ड्स, विद्यालय अभिलेखों का रख रखाव।
विद्यालय अभिलेख सत्य होने चाहिए, उन्हें स्वनिर्मित काल्पनिक आधार पर सुरक्षित नहीं किया जाना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए जितने बच्चे पढ़ रहे हैं उतने ही नाम रजिस्टर में होने चाहिए, ना तो अधिक होने चाहिए और ना ही कम। और ना ही कम होने पर सामान्य किए जाने चाहिए। अगर कोई बच्चा पढ़ाई छोड़ जाता है तो उसका नाम रजिस्टर से काट देना चाहिए, यानी कि हमेशा लिखा नहीं रहना चाहिए। किस दिन बच्चा उपस्थित है और किस दिन अनुपस्थित है इसका रिकॉर्ड रहना चाहिए, क्योंकि भविष्य में कभी-कभी ऐसी जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए ये अभिलेख खोले जाते हैं और ज़रा सी भूल चूक होने पर वह रिकॉर्ड गलत हो जाता है और जो ठीक होने वाला कार्य भी गलत हो जाता है। यानी कि मान लीजिए किसी बात को लेकर वह बच्चा बच रहा हो, उस दिन स्कूल में उपस्थित हुआ हो और अध्यापक की कमी से या किसी और कमी से उसकी उपस्थिति नहीं लगी है तो उसका बच्चे का भविष्य जो है अंधकार में चला जाएगा। या फिर उस बालक ने कोई गलती कर दी है तो सही निर्णय नहीं हो पाएगा। इसलिए जो है विद्यालय अभिलेख सत्य होने चाहिए। अब विद्यालय अभिलेख व्यवस्था साफ सुथरी होनी चाहिए। यदि उनमें कोई काट छाट की गई हो तो वहाँ पर या तो संबंधित सहायक के हस्ताक्षर हों या फिर मुख्य अध्यापक के, जिससे कि जो काटा पीटी हुई है उसको जो है सत्य मान लिया जाए। क्योंकि अगर किसी दूसरे व्यक्ति के वहाँ पर सिग्नेचर होते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो गलती होने पर उसको ठीक किया गया है। अगर किसी के सिग्नेचर नहीं है तो हो सकता है कि जब आवश्यकता हुई है उसी समय उसको ठीक किया गया हो। और नेक्स्ट देखेंगे हम, अभिलेख सदैव ही पूर्ण होने चाहिए, उन्हें कल पर नहीं छोड़ा जाना चाहिए। कुछ अभिलेख ऐसे हों जो विशिष्ट अध्यापकों की देख रेख में हों, या जैसे कि ज्ञान विज्ञान संबंधी अभिलेख विज्ञान अध्यापक के निरीक्षण में, क्योंकि विज्ञान का अध्यापक ही उन विषयों की जानकारी रख सकता है। जैसे कि रजिस्टर वगैरह है, उनमें लेखा जोखा कौन सा केमिकल उपलब्ध है, कौन सा नहीं है, या किस चीज़ की आवश्यकता है, क्या चीज़ें विद्यालय में आई हैं, कब क्या जो है आवश्यकता हुई है, कितना खर्चा हुआ है। मैगज़ीन संबंधी अभिलेख मैगज़ीन के प्रधान अध्यापक के निरीक्षण में होना चाहिए। प्रत्येक अभिलेख की एक फाइल फाइल जो है सुनिश्चित होनी चाहिए। जैसे विज्ञान जो प्रैक्टिकल रूम है उसमें जितना भी सामान है उसकी एक फाइल होनी चाहिए, तथा अन्य संबंधित अन्य विषयों से संबंधित जो भी क्षेत्र हैं उनकी विषय की फाइल उनसे संबंधित होनी चाहिए। कार्यालय में फाइलों पर रजिस्टरों को पर्याप्त संख्या में सदैव ही उपलब्ध रहना चाहिए। कभी भी किसी रजिस्टर की अगर आवश्यकता यानी कि बनाने के लिए आवश्यकता पड़ जाए तो आसानी से उपलब्ध हो जाए, उसे कल पर ना छोड़ा जाए, क्योंकि अगर यही स्थिति रही तो कल पर छोड़ने पर हो सकता है कल जो लिखने वाला है व्यक्ति यानी कि जिस पर चार्ज है वह भी भूल जाए, तो इस तरह से जो विद्यालय विद्यालय के अभिलेख हैं वे ठीक प्रकार से निर्मित नहीं हो पाते हैं।
सभी फाइलों व रजिस्टरों की एक सूची कार्यालय निरीक्षक के द्वारा बनाई जानी चाहिए। प्रत्येक फ़ाइल व रजिस्टर पर क्रमांक डाले जाएँ, क्योंकि अगर क्रमांक पड़े हुए होंगे तो बीच में से कोई भी रजिस्टर क्रम से मिल जाएगा और अगर क्रम नहीं पड़ा हुआ होगा तो सारे रजिस्टर एक काम के लिए सारे रजिस्टर खोलने पड़ेंगे, उनको देखना पड़ेगा। इसलिए क्रम होना चाहिए और रजिस्टर के अंदर पेज नंबर यानी कि पेजों का क्रम होना चाहिए, जिससे कि उसमें कोई भी पेज बीच में से फाड़ ना सके, यानी कि अलग ना किया कर सके। अभिलेख इस प्रकार से सुरक्षित रखे जाएँ कि आवश्यकता पड़ने पर सरलता से ढूंढे जा सकें। इन अभिलेखों को रखने हेतु विद्यालय प्राचार्य द्वारा उचित जो है सुविधा प्रदान की जानी चाहिए, या तो कार्यालय कक्ष ऐसा हो जिसकी दीवारों में अलमारियाँ हों या स्टील के रैंक हों। बहुत गुप्त अभिलेखों को सुरक्षित रखने हेतु स्टील की बंद अलमारियों का प्रयोग किया जाना चाहिए। प्रतिवर्ष नए रजिस्टर या अभिलेख तैयार नहीं किए जाएँ, वरन जब संबंधित विभाग का एक रजिस्टर पूरा हो जाए तब दूसरा रजिस्टर बनाया जाना चाहिए। प्रारंभ करने से पूर्व रजिस्टर पर पृष्ठ संख्या अवश्य ही अंकित करनी चाहिए, जैसा कि अभी बताया ही गया था। पृष्ठ संख्या अंकित करने से ये तथ्य निकल कर आता है कि कोई भी गलती होने पर जो इंचार्ज है उस विषय से संबंधित, यानी कि जो रजिस्टर बनाया जा रहा है, अगर उससे कोई गलती हो जाती है तो स्वतः ही सहायक से अथवा प्राचार्य से गलती होने पर वहाँ पर सिग्नेचर कराएगा, कटिंग होने पर सिग्नेचर कराया जा कराएगा, या फिर गलत अभिलेख अंकित होने पर उस पर सिग्नेचर कराएगा, वह उसकी संज्ञान में रहेगा। और अन्यथा ऐसा होता है जिनको जानकारियाँ नहीं होती हैं वे बीच में से पेज अलग कर देते हैं। पेज अलग करने पर होता क्या है कि वे आगे या पीछे के पेज उनके साथ निकल जाते हैं और जो उसमें रिकॉर्ड रहता है वो बहुत कुछ नष्ट होने की संभावना रहती है। तो इसलिए पेज नंबर अंकित होना चाहिए और सावधानीपूर्वक उसमें काम किया जाना चाहिए। इस संबंध में डॉक्टर सिद्धा लिंगाया ने अभिलेखों के रखरखाव के संबंध में अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा है, अशुद्ध अभिलेख अनुपयोगी से भी बुरे हैं। कहने का तात्पर्य इनका क्या है, जो गलत अभिलेख हैं वे उपयोग में न आने वाले अभिलेखों से भी बुरे हैं। याद रखना चाहिए कि अभिलेख उन व्यक्तियों की ईमानदारी की परीक्षा करते हैं जिन्हें उनकी व्यवस्था करनी होती है। अभिलेखों में आवश्यक बातों को तुरंत अंकित कर देना चाहिए और उनकी नियमित व व्यवस्थित जांच से उनकी शुद्धता को निश्चित किया जा सकता है। आज की इस वीडियो में हमने देखा विद्यालय रिकॉर्ड्स का महत्व एवं विद्यालय अभिलेखों का रखरखाव यानी कि मेंटेनेंस ऑफ स्कूल रिकॉर्ड्स। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।